Mayday, Mayday, emergency, emergency. Mayday, Mayday.
Second world war के दौरान फरो द्वीप समूह पर ब्रिटिश कब्जा, जिसे Operation Valentine के नाम से जाना जाता है, डेनमार्क और नॉर्वे पर जर्मन आक्रमण के तुरंत बाद लागू किया गया था। ये द्वितीय विश्व युद्ध में नॉर्डिक देशों की भूमिकाओं का एक छोटा सा हिस्सा था। इसी तरह के एयरफोर्स ऑफिसर के एक ऑपरेशन को वरुण तेज लेकर आए हैं। भारत के सतहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस से पहले मेकर्स ने फिल्म की Title और पोस्टर के साथ इसकी अनाउंसमेंट की। ट्विटर पर खबर शेयर करते हुए उन्होंने लिखा, 8 दिसंबर 2023 को भारत की दहाड़ सुने क्योंकि ये आसमान में गूंजती है। फिल्म को हिंदी और तेलुगु में एक साथ शूट किया गया है। ये फिल्म एक आईएएफ अधिकारी के बारे में है जिसका किरदार वरुण ने खुद निभाया है। साथ ही ग्लैमर की दुनिया में अपनी पहचान बनाने से लेकर वैश्विक स्तर पर अपने देश का प्रतिनिधित्व करने तक पूर्व मिस वर्ल्ड 2017 मानुषी छिल्लर को सबसे अधिक मांग वाले एक्ट्रेस में से एक माना जाता है। खूबसूरत अभिनेत्री के पास आगामी परियोजनाओं की कतार है जिसमें जॉन अब्राहम के साथ तेहरान और वरुण तेज के साथ Operation Valentine शामिल है। अभी हाल ही में एक इंटरव्यू के दौरान मानुषी ने अपनी आने वाली फिल्म Operation Valentine के बारे में कुछ बातें साझा की। उन्होंने शेयर किया कि ये पहली बार था कि मैं एक स्क्रिप्ट पढ़ रही थी और मैं सचमुच जानना चाहती थी कि आगे क्या हुआ। मुझे ये तथ्य बहुत पसंद है कि फिल्म में मेरा किरदार इतनी अच्छी तरह से लिखा गया है कि मुझे लगता है कि मुझे उससे बिल्कुल प्यार हो गया है। मुझे लगता है कि उस किरदार में हर महिला के साथ काफी प्रासंगिकता थी। इससे पहले मानुषी ने अक्षय की पृथ्वीराज चौहान के साथ बॉलीवुड डेब्यू किया था, जो नहीं चल पाई थी, इसीलिए मानुषी ने अब हीरो ही बदल दिया। आपको क्या लगता है ये मूवी कितनी चल पाएगी और कितनी नहीं? अपनी राय हमें बताइए कमेंट सेक्शन में, और जाते जाते इस वाले वीडियो को कर दीजिए लाइक और शेयर, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। और मुझे यानी कि श्रुति को दीजिए इजाजत। नमस्कार।